नमस्कार, मैं Abhay Kumar, इतिहास विभाग, D.A.V स्नातकोत्तर महाविद्यालय Siwan. आज हम लोग इंग्लैंड के इतिहास के अंतर्गत Robert Walpole की गृह नीति के संबंध में चर्चा करेंगे। यानी Robert Walpole इंग्लैंड के मंत्रिमंडल के प्रमुख सदस्य के तौर पर जब वह सोलह सत्रह सौ इक्कीस से सत्रह सौ बयालीस तक रहा तो उसकी जो गृह नीतियां थीं, यानी आंतरिक नीतियां इंग्लैंड के शासन विधान में, उनका क्या महत्व रहा है इंग्लैंड के इतिहास में। तो हम सभी जानते हैं कि Robert Walpole के समय में मंत्रिमंडल की प्रथा का विकास होता है, प्रधानमंत्री पद का उदय होता है, मंत्रिमंडल के सामूहिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत का विकास होता है तथा हाउस ऑफ कॉमन्स के प्रति जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उत्तरदायित्व होता है मंत्रिमंडल का, उसका भी विकास होता है। यानी मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी हो, राजा के प्रति उत्तरदायी हो या संसद के प्रति उत्तरदायी हो, इसका भी विकास होता है। इन सब के चलते हम कह सकते हैं कि इंग्लैंड के शासन विधान में या संवैधानिक इतिहास में जो सत्रहवीं शताब्दी से एक संघर्ष चला आ रहा था कि राजा और संसद के बीच में किसकी सर्वोच्चता हो, तो इसने संसद की सर्वोच्चता या संसद के महत्व को शासन विधान में बढ़ाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका उत्तर निभाई। क्योंकि जब 1742 के आम चुनाव में Robert Walpole हार जाता है तो वह इस्तीफा दे देता है। यानी कहीं ना कहीं संसद के प्रति मंत्रिमंडल का जो उत्तरदायित्व होना चाहिए उस परंपरा का भी वो निर्वाह करता है। यानी मंत्रिमंडल के सदस्य बनने के लिए आपको संसद का विश्वास हासिल करना जरूरी है। तो इन सब कारणों से Robert Walpole के शासनकाल को आप कह सकते हैं, शासनकाल कहने का तात्पर्य है कि Robert Walpole मंत्रिमंडल के प्रमुख सदस्य के तौर पर रहा, तो उस काल में उसकी जो गृह नीतियां थी उसका हम उस पर हम चर्चा करेंगे। उसके पहले हम लोग Robert Walpole के थोड़ा व्यक्तिगत जीवन के बारे में जान लें। तो Robert Walpole का जन्म सोलह सत्रह सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। उस वह उन्नीस भाई बहनों में पांचवें नंबर पर था। उसने ईटन और कैम्ब्रिज के किंग्स कॉलेज में शिक्षा प्राप्त की थी और जब उसके पिता और बड़े भाई की मृत्यु हो गई तो वह अपने वंश की जागीर का अधिकारी बना। जहां तक उसकी मानव स्वभाव के बारे में या लोगों के स्वभाव के बारे में जो धारणा थी उस संबंध में वह कहा करता था कि पैसा और धन का लालच देकर के किसी को भी अपनी ओर किया जा सकता है। वह एक कट्टर वीग विचारधारा का था। वह इंग्लैंड को यूरोप की राजनीति में प्रतिष्ठा दिलाना चाहता था। वह स्वतंत्रता को दिल से पसंद करता था। जहां तक Robert Walpole के राजनीतिक जीवन का सवाल है तो Robert Walpole का राजनीतिक जीवन इंग्लैंड में 25 वर्ष की आयु में प्रारंभ होता है। 1704 में उसे मार्लबरो के नीचे युद्ध मंत्री नियुक्त किया गया। 1711 में वह हाउस ऑफ कॉमन्स का से निकाल दिया गया क्योंकि उस पर घुसखोरी घुसखोरी का आरोप लगा था, रिश्वत देने का आरोप लगा था और इसके चलते उसे जेल भी जाना पड़ा था। लेकिन जॉर्ज प्रथम के शासनकाल प्रारंभ होने पर उसे स्टैनहोप के मंत्रिमंडल में चांसलर ऑफ एक्सचेकर नियुक्त हुआ। और जब इंग्लैंड में एक महान आर्थिक संकट यानी साउथ सी बबल के फटने की जब घटना होती है और देश आर्थिक संकट का सामना करना पड़ता है, तो वॉलपोल ने उस संकट से देश को निकाला। और यही कारण है कि 1721 में उसे मंत्रिमंडल का प्रमुख सदस्य बना दिया जा जाता है और वह लगभग 21 वर्ष तक मंत्रिमंडल का सदस्य रहता है, जिसे कि हम प्रधानमंत्री भी कह सकते हैं। प्रधानमंत्री कहने का तात्पर्य यह है कि जॉर्ज प्रथम को अंग्रेजी भाषा नहीं आती थी, वह मंत्रिमंडल के सदस्यों की बैठक होती थी, उसकी अध्यक्षता करने से वो बचता था, तो ये जिम्मेवारी उसने Robert Walpole को सौंप दी थी। और जब इंग्लैंड के मंत्रिमंडल के सदस्य के तौर पर भले ही कार्य कर रहा था Robert Walpole, लेकिन यथार्थ में या व्यवहार में वह प्रधानमंत्री के तौर पर ही कार्य कर रहा था, क्योंकि मंत्रिमंडल के सदस्यों की बैठक की वह अध्यक्षता करने लगा था। मंत्रिमंडल और राजा के बीच वह संवाद सेतु का कार्य करता था, यानी मंत्रिमंडल के निर्णयों से राजा को अवगत कराना और राजा के विचारों से मंत्रिमंडल को अवगत कराने का कार्य Robert Walpole को ही दिया जाता था। यद्यपि उसने कभी भी अपने को प्रधानमंत्री शब्द से संबोधित नहीं किया और कहा जा सकता है कि व्यवहार में वह प्रधानमंत्री ही था, यानी कि Robert Walpole भले ही प्रधानमंत्री शब्द का प्रयोग न किया हो या उसे प्रधानमंत्री से संबोधित नहीं किया गया हो, लेकिन व्यवहार में देखा जाए तो Robert Walpole इंग्लैंड का प्रथम प्रधानमंत्री माना जा सकता है, क्योंकि वह मंत्रिमंडल के सदस्यों की बैठक की अध्यक्षता कर रहा है, राजा और मंत्रिमंडल के बीच संवाद सेतु का कार्य कर रहा है। और जब 1742 में आम चुनाव में वह हार जाता है तो वह मंत्रिमंडल के सदस्यता से इस्तीफा भी दे देता है। यानी उसने एक नई परंपरा को जन्म दिया कि जब कॉमन्स, हाउस ऑफ कॉमन्स यानी संसद में यदि आपका विश्वास नहीं हासिल हो, संसद में आप, आप नहीं प्रवेश कर रहे हैं, तो आप मंत्रिमंडल के सदस्य नहीं रह सकते हैं। यानी इसके पहले जो इंग्लैंड में परंपरा थी कि राजा मंत्रियों की नियुक्ति करता था, राजा के आशीर्वाद से ही राजा के प्रसाद पर्यंत मंत्रिमंडल के सदस्य रह सकते थे, उस परंपरा के को हटा करके उसने पहली बार यह साबित करने की कोशिश की कि संसद के विश्वास के बगैर आप मंत्रिमंडल के सदस्य नहीं रह सकते हैं। यानी मंत्रिमंडल प्रथा के विकास और मंत्रिमंडल के सामूहिक उत्तरदायित्व, मंत्रिमंडल संसद के प्रति उत्तरदायी होता है, इन सारे सिद्धांतों का विकास करने में Robert Walpole की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। Robert Walpole को अपनी जो विग दल में भूमिका थी उस पर यदि हम बात करें तो Robert Walpole को पार्टी का ड्रिल सार्जेंट कहा जाता था। उसने हाउस ऑफ कॉमन्स के कार्य को बड़ी निपुणता से चलाया विग दल की तरफ से, और ऐसा करने के लिए उसने कभी रिश्वत देने से भी संकोच नहीं किया। और कहा जाता है कि इंग्लैंड के राजनीतिक जीवन में जो भ्रष्टाचार या घूस और रिश्वत की जो परंपरा थी उसकी शुरुआत Robert Walpole के समय में ही हो जाती है।
इसके अलावा यदि हम देखें कि राजा के साथ संबंध में तो जॉर्ज प्रथम के साथ जो Robert Walpole का संबंध था वो तो बहुत अच्छा था। सत्रह सौ सताईस, सतासी, सताईस में, 1727 में जब जॉर्ज प्रथम की मृत्यु हो जाती है और जॉर्ज द्वितीय शासन विधान में, शासन उसकी राजगद्दी पर बैठता है इंग्लैंड के, तो कहीं ना कहीं से Robert Walpole के साथ उसके संबंध शुरू में बहुत अच्छे नहीं रहते हैं, लेकिन तुरंत ही जॉर्ज द्वितीय भी Robert Walpole को पसंद करने लगता है। और Robert Walpole ने एक बड़ी अच्छी भूमिका निभाई जॉर्ज द्वितीय के साथ कि उसने रानी का विश्वास पत्र, विश्वास हासिल कर लिया और Robert Walpole को अपने किसी भी कार्य के लिए अब वह रानी की मदद से करा लेता था। Robert Walpole का पर मंत्रिमंडल में जो नियुक्ति हुआ था जॉर्ज प्रथम के शासनकाल में, उसमें एक बात है हमने ध्यान दिया था कि साउथ सी बबल की जो फटने की जो घटना हुई थी, यानी उसके चलते जो इंग्लैंड के आर्थिक संकट का सामना करना पड़ा था, उससे उसने इंग्लैंड को निकाला था। और यही कारण है कि आर्थिक मामलों में उसे काफ़ी महत्वपूर्ण उपलब्धियाँ हासिल की हैं। और जो उसका जो दूसरा कार्य महत्वपूर्ण था, यद्यपि वह उसमें असफल रहा, लेकिन इसके बावजूद भी उसे याद किया जाता है, और वह था कि एक्साइज बिल को इंट्रोड्यूस करना, यानी इंग्लैंड में जो चीज़ें उत्पादित हो रही हैं उन पर एक्साइज टैक्स लगाना। और उस, क्योंकि उसने पाया था कि जो शराब और तंबाकू पर कस्टम ड्यूटी जब नहीं दिए जा रहे हैं और सरकार को भारी नुकसान हो रहा है, तो उसने यह सोचा कि यदि कस्टम ड्यूटी के स्थान पर हम एक्साइज ड्यूटी लगा देते हैं तो कहीं ना कहीं से रा, राज कोष में वृद्धि होगी। लेकिन जब उसने ऐसा प्रयास किया तो काफ़ी उसे विरोध का सामना करना पड़ा था और अंततोगत्वा विरोध को देखते हुए वॉलपोल ने इसे वापस लेने का निश्चय कर लिया था। Robert Walpole की गृह नीति के संबंध में जो दूसरी महत्वपूर्ण बात है वह है उसकी धार्मिक नीति। तो हम पाते हैं कि धार्मिक तौर पर वॉलपोल मध्यम मार्गी था, वह धार्मिक सहिष्णुता का पक्षधर था और भिन्न भिन्न धर्मों को जो बराबरी का अधिकार देने के लिए उसने बहुत से प्रस्ताव रखे। यद्यपि उन प्रस्तावों को बहुत अधिक समर्थन नहीं लिया, लेकिन इससे Robert Walpole की विचारधारा का पता चलता है, क्योंकि आने वाले समय में जो इंग्लैंड में धार्मिक सहिष्णुता का वातावरण कायम होता है और प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक के बीच में जो झगड़े खत्म होते हैं, तो आप देख सकते हैं कि Robert Walpole की भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इसके अलावा कॉलोनीज के संबंध में, यानी इंग्लैंड की जो कॉलोनीज थी उसके संबंध में Robert Walpole की जो नीति थी वो थी नॉन इंटरफेरेंस की, यानी कॉलोनीज अपने आंतरिक मामलों में अपनी स्वतंत्र नीतियों का अनुपालन करते रहें, वहाँ पर जो उनके वायसराय हैं वो इंग्लैंड के कॉलोनीज को देखें। यहाँ इंग्लैंड के मंत्रिमंडल से बहुत अधिक हस्तक्षेप करने के लिए Robert Walpole तैयार नहीं था। तो इस तरह से हम देखते हैं कि Robert Walpole की जो गृह नीति थी इंग्लैंड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रही और संवैधानिक दृष्टिकोण से तो Robert Walpole की काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका रही है इंग्लैंड के शासन विधान के विकास में। उसके समय में ही मंत्रिमंडल का प्रथा का, मंत्रिमंडल प्रथा का विकास होता है। प्रधानमंत्री पद की फॉर्मल या औपचारिक तौर पर भले ही नहीं घोषणा होती है, लेकिन इंग्लैंड के प्रधानमंत्री प्रथम प्रधानमंत्री के तौर पर Robert Walpole कार्य करता है। मंत्रिमंडल के सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत विकसित होता है और अब मंत्रिमंडल राजा के प्रति उत्तरदायी न होकर के संसद के प्रति उत्तरदायी होगा, इसकी भी शुरुआत Robert Walpole के समय में हो जाती है, जब 1942 के सत्रह सत्रह सौ बयालीस के इलेक्शन में Robert Walpole आम चुनाव हार जाने के बाद अपने पद से इस्तीफा देता है। इसलिए Robert Walpole की गृह नीतियां इंग्लैंड के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान रखती हैं और Robert Walpole का इंग्लैंड के इतिहास में महत्वपूर्ण स्थान है। धन्यवाद।